हम भारतवासी रियल एस्टेट बहुत पसंद करते हैं, हम गोल्ड बहुत पसंद करते हैं और या फिर हम बैंक फिक्स डिपॉजिट प्रेफर करते हैं या बैंक में अपने पैसे रखते हैं। तो जब आप equity को दूसरे asset classes से, चाहे वो डेट हो, चाहे वो रियल एस्टेट हो, गोल्ड हो, इनसे जब आप कंपेयर करते हैं और आपने इसको काफ़ी डीपली कई सालों से इसको रिसर्च भी किया है, अगर आप दर्शकों को ये बता पाएँ कि equity बनिस्बत बाकी asset classes की कैसी परफॉर्मेंस रही है equity.
अमूमन equity लंबी अवधि के लिए सबसे बेहतर एसेट क्लास माना गया है, लेकिन अगर आपको छोटी अवधि के लिए इन्वेस्ट करना है तो डेट में investment करना ज़्यादा बेहतर होता है। डेट में जोखिम भी कम होता है, लेकिन आपको ब्याज भी कम मिलता है। लंबी अवधि के लिए या तो आपको equity में इन्वेस्ट करना चाहिए या रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाहिए। रियल एस्टेट की तुलना में equity दो प्रकार से बहुत ही बेहतर investment माना गया है। पहले तो equity में जब आप इन्वेस्ट करते हैं उसके मुनाफे में जो आपको टैक्स देना पड़ता है वो बहुत कम होता है। सेकेंडली, जब आप equity में इन्वेस्ट करते हैं उसमें लिक्विडिटी प्लस पारदर्शिता या ट्रांसपेरेंसी रियल एस्टेट के कंपैरिजन में काफ़ी अधिक होती है। ठीक है, अब आती है गोल्ड की बात। गोल्ड हमारे कल्चर में एक बसी हुई चीज़ है जिसमें हम नेचुरली ज्वेलरी के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं। मेरा एज अ financial planner ये मानना है हर इंसान को गोल्ड में उतना इन्वेस्ट करना चाहिए जो उनको आगे वाली जनरेशन में पास ऑन करना है।
और जब बात रिटर्न्स की होती है पल्लव, तो देखा गया है अगर हम पास्ट परफॉर्मेंस देखें पिछले 15-20 साल 25 साल का अगर हम equity का एक ब्यौरा लें तो अगर आप सेंसेक्स को लें तो लगभग 17-18 परसेंट तक के रिटर्न हैं।
राइट जी,
कुछ ऐसी स्कीम्स हैं और या कई ऐसी स्कीम्स हैं जो बताती हैं कि पिछले 25 साल में उन्होंने औसतन सालाना 20-21 परसेंट भी रिटर्न दिए हैं। तो आज जो निवेशक घुस रहे हैं मार्केट में या म्यूचुअल फंड खरीद रहे हैं, अगर उनको आप कहना चाहेंगे कि अगले 15-20 साल, मैं 5-6 साल नहीं कह रहा हूँ, 15-20 साल में कितनी सालाना एवरेज के तौर पर equity मार्केट हमारी डिलीवर कर सकती है आपके मुताबिक?
बिल्कुल। विवेक, इसमें जो रिटर्न आता है, जो रिटर्न डिलीवर होता है equity में, उसके पीछे भी एक साइंस होती है।
जी।
ठीक है, उस साइंस के पीछे क्या है कि आपका जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ जितनी ज़्यादा है, equity उससे आपको 2-3 परसेंट अधिक रिटर्न देता है। तो आज की डेट की अगर बात करें तो हमारा नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ इस समय 8-9 परसेंट चल रहा है। तो एक निवेशक को आज की डेट में ये एक्सपेक्ट करना चाहिए कि लॉन्ग टर्म में उसे equity 11-12 परसेंट का रिटर्न देगी। पिछले 30-35 साल में हमारा नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ 13, 14, 15 परसेंट पे ग्रो किया है। इस वजह से आपने जैसे बताया हमें 15-16 परसेंट का रिटर्न मिला है। कुछ ऐसे फंड जिन्होंने मिड कैप या स्मॉल कैप शेयर्स में इन्वेस्ट किया है वहाँ पे 22-22 परसेंट तक का रिटर्न मिला है। सो, आगे आने वाले समय पे हमें 11-12 परसेंट रिटर्न में हमें संतुष्ट होना चाहिए।
लेकिन वो भी अगर हम देखें तो बैंक डिपॉजिट से ऑलमोस्ट डबल है।
काफ़ी ज़्यादा है और बैंक डिपॉजिट में आपको टैक्स बहुत ज़्यादा देना पड़ता है। तो अगर किसी निवेशक को टैक्स के बाद 10-11 परसेंट का रिटर्न मिल रहा है और वो अच्छी तरह इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति को बीट कर रहा है तो उस निवेशक ने अपने मनी को अच्छी जगह लगाया है।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.